मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए दोस्तों, आज के जो इम्पोर्टेंट current affairs है उसके बारे में आज हम देखते हैं, ओके, कि क्या क्या इम्पोर्टेंट current affairs लाए गए हैं और कौन से ऐसे जो <clears throat> इश्यूज़ है जो न्यूज़ आर्टिकल में हुए हैं, सब कुछ आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों विथ डिटेल, ओके। और जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और आने वाले जो upsc एग्जाम्स में उसमें भी आपको बहुत सारी मदद इसमें मिलेगी दोस्तों। तो let's start without any delay. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है। उससे पहले आप हमारे Telegram की जो ग्रुप है Proxy Gyan, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी दोस्तों, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका पीडीएफ आपको वहीं से मिल जाएगा। ओके, सो पहला आप यहाँ पे देख सकते हैं आरबीआई के बारे में है, उसके बाद ऑनियन एक्सपोर्ट के बारे में आया है इंपॉर्टेंट, उसका सिकल सेल डिसीज़ क्या होती है उसके बारे में हम जानेंगे दोस्तों, ग्रीन वॉयज क्या होता है, ओके, और सीसीपीआई क्या होता है, सब कुछ आज हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं। तो पहला न्यूज़ आर्टिकल यहाँ पे आप देख सकते हैं, RBI enhances the UPI payment limit to set rules for online loan aggregators. दोस्तों जी हाँ, जो ऑनलाइन लोन प्रोवाइड करते हैं, बहुत सारे एप्लीकेशंस आपने देखा होगा जहाँ पे आप ऑनलाइन लोन्स लेते हैं। So they have enhances the UPI payment limit to set rules for online aggregator. So Reserve Bank of India Monetary Policy Committee keep the repo rate unchange. इस बार भी रेपो रेट कोई चेंज नहीं हुआ है, it has been at 6.5%। And बहुत सारे स्टेप्स को, बहुत सारे रिनोवेशंस यहाँ पे किए हैं आरबीआई के द्वारा, और उन्होंने ये भी गाइडलाइंस को ले डाउन किया है for web aggregators of loan product to bring more transparency to the digital lending. दोस्तों ठीक है, डिजिटल लेंडिंग जो होती है, जो एप्लीकेशन से आप लोन उठाते हैं, जो कई सारे एड्स दिखाए जाते हैं आपको, प्ले स्टोर में बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं, तो वहाँ से जो है आपको जो है उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस के लिए मोर ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए नए रेगुलेशंस को लाए गए हैं दोस्तों। ठीक है, सो डिजिटल लेंडिंग की बात करें, एक minute. So digital lending is a process of availing credit online. जैसा मैंने अभी आपको बताया ना कि ऑनलाइन से आप जो पैसा उठा रहे हैं उसको डिजिटल लेंडिंग कहा जाता है। It involves lending to platform और mobile apps utilizing the technology in customer acquisition and credit assessment loan approval. दोस्तों it increase popularity among new age lenders can be attributed to expanding the smartphone penetration हो गया। ठीक है, और बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि बाय now पे लेटर हो गया, जो एग्जांपल के तौर पर अगर आप देखेंगे तो अमेजॉन पे लेटर आपने देखा होगा। अब जो है अमेजॉन उनको पे कर देता है, बाद में मंथली आपको बिल जनरेट की जाती है दोस्तों, उससे जो है आप दोबारा उनको एक पोस्टपेड की तरह उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बाय now पे लेटर से कहा जाता है, which allows one to buy a product और avail a service without having to worry about paying for it immediately. आप इमीडिएट तो पे नहीं करेंगे, बट मंथली जो है आपको बिल जनरेट होती चली जाएगी। So it is also the example for it. Okay, उसके बाद what is a, okay, क्या ज़रूरत आ पड़ी है कि इस डिजिटल लेंडिंग को हम रेगुलेट करना ज़रूरी हो गया, क्योंकि बहुत सारे इलीगल Lending ApsUPSC हमारे इंडिया में डेवलप होना शुरू हो चुके थे दोस्तों। ओके, बहुत सारा फ्रॉड हो रहा था लोगों के बीच में, राइट। अ, लोगों को जो है ठगा जा रहा था कि ये फीस बनने से आपको इतना लोन मिलेगा, फलाना फलाना। तो इसीलिए सो ये report by RBI publish in 2022 says that India has maximum number of digital loan apps in the world. ठीक है, और रिपोर्ट ये भी किया गया 600 लोन ऐप्स है जो इलीगल है दोस्तों, सेंट्रल बैंक के जरिए से उनको रखा गया। Low income and financial unsavvy Indian targets, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे इंडिया में पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो उसके ज़रिए से जो है, अ, you know कि लोग जो है पैसे की कमी की वजह से इस तरह के Lending ApsUPSC के झांसे में पड़ जाते हैं दोस्तों। And this apps mostly lend small sum monies between 2000 and 10,000, targeting low income and financial unsavvy Indians. This loans come with a huge rate, interest rate, and ये एक्सटॉर्टेड करते हैं लोगों को टर्म्स एंड कंडीशन के बेसिस पे और बॉरोअर्स को सताना शुरू कर देते हैं। तो इस सारे चीज़ों के लिए एमिट करने के लिए इन तरह के, अ, अ, you know transparency के ला, लाने की बात की गई और रिकवरी एजेंट के ज़रिए से जो हरासमेंट किया जाता है, ओके, और कई तरह के लोग जो सुसाइड भी कर लेते हैं। तो 2021 की बात ले लीजिए, at least 6 people committed suicide in Hyderabad due to harassment by the agents. Okay, 6 लोग जो है सस्पे-, अ, हरा, अ, सुसाइड कर लिए थे दोस्तों। और यही नहीं बल्कि प्राइवेसी भी आपकी ब्रीच हो जाती है। जब आपको लोन दिया जाता है तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करनी पड़ती है, जैसे कि आपका पैन कार्ड हो गया, आधार के डिटेल्स हो गए, ओके, तो आपकी इनकम हो गया, पे स्लिप्स हो गए, बहुत सारे जो है चीज़ें ये लोग मानते हैं। ओके, उसके बाद मांगने के बाद जो है ये कहीं ना कोई रीज़न बता के आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है दोस्तों। Okay, so they will obtain all information from customer phones, okay, which could be later use by company to perpetuate some other financial crime. आपकी इंफॉर्मेशन सेफ है या नहीं वो भी पता नहीं, और अदर क्राइम्स पे जो है इनको इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, उसके बाद it is at an, uh, tool for a money laundering. More than 100 apps related to loans, betting and dating successfully collected thousands of crores in revenue, okay, जो कि, uh, which repatriated them to China. China को भेज दिया गया, वेरे, वेरियस रिसोर्सेज को उनको भेज दिया जाता है, कन्वर्ट कर दिया जाता है, ब्लॉकचेन में कन्वर्ट कर दिया जाता है, बिटकॉइंस में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ताकि आप उनको ट्रैक नहीं कर पाएंगे दोस्तों।
And this was revealed an investigation conducted by the Enforcement Directorate. Okay. तो इसीलिए बहुत सारे स्टेप्स लेना पड़ा दोस्तों to regulate the digital lending and RBI has designed a nodal department for dealing with the complaints against unauthorized digital lending platforms दोस्तों। अगस्त 2022 लास्ट ईयर की बात करें तो RBI issued the first set of guidelines for digital lending in order to combat illegal activities दोस्तों। ओके, एंड एक वर्किंग ग्रुप बनाई गई थी जिसका नाम है VGDL, जिसको कहते हैं working group on digital lending. तो ये बहुत सारे रिकमेंडेशंस आरबीआई को टाइम टू टाइम प्रोवाइड करती रही। उसका दिन सितंबर 2023 union finance minister chaired a meeting with appropriate officials और उन्होंने एक मल्टी एजेंसी क्रैकडाउन को लॉन्च किया इस इलीगल लोन ऐप्स को कर्ब करने के लिए। ओके, और बहुत सारे जो लैब ऐप्स है उसको ब्लैकलिस्ट कर दिया गया एंड जो जो ऑथेंटिकेटेड ऐप है उनके भी लिस्ट इन्होंने दी थी दोस्तों। ओके, एंड uh, ये भी इंश्योर किया गया जितने भी लीगल एप्लीकेशन है वही अवेलेबल हो एप्लीकेशन के स्टोर्स पे, बाकी के जितने भी इलीगल हैं उसको हटा दिया जाए। RBI has been entrusted to ensure that registration of payment aggregators to be completed within a time frame. Okay, उनका रजिस्ट्रेशन भी करवाने की बात की गई। And RBI has further asked to review and cancel the dormant NBFCs to avoid their misuse by such operators. Okay, अगर कोई भी एनबीएफसीज उस ऑपरेटर से रिलेटेड है जो आरबीआई के इन्वेस्टिगेशन में ये पाया गया है कि वो जो ऐप है वो इलीगल है और उससे जो है कोई ना कोई एनबीएफसी तो रिलेटेड रहेगा ही क्योंकि लोन वहीं से उठाते हैं, तो उनको भी जो है गाइडलाइंस दे दी गई कि आप जो है उन जितने भी इलीगल ऐप्स हैं उनसे अपना पार्टनरशिप को तोड़ दीजिए, कैंसिल कर दीजिए, सब कुछ डॉर्मेंट कर दीजिएगा। ओके, सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे so GDP growth forecast it raises upward real GDP forecast to 7% from 6.5%. And inflation projection की बात करें तो हमारे फिस्कल ईयर 2024 में has been kept unchanged for 5.4%. Okay. RBI said that although there has been a broad-based easing in core inflation, risk to food inflation remain. It added that food inflation may lead to uptick in inflation figures. Okay. UPI payment limits की बात करें, RBI raised the UPI payment limits for hospital and education institution from 5 lakh to 1 lakh per transaction दोस्तों। Okay. उसके बाद दूसरी अगर बात करें, दूसरा क्या प्रोविजन प्रोवाइड किया गया, they have increase limit on recurring e payment mandates. Okay, जो भी कस्टमर्स हैं जिसके जो बिल है उन्होंने जो है क्या किया होगा, किसी सब्सक्रिप्शन खरीदने में लगा दिया होगा दोस्तों। ओके, तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, मंथली मंथली वो ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से डिडक्ट होते चले जाते हैं। ओके, तो उसे हम क्या कहते हैं, रिकरिंग ई पेमेंट मैंडेट्स बोलते हैं। तो आरबीआई ने क्या किया, उसके लिमिट को भी जो है बढ़ा दिया for credit card and insurance premium payments, ताकि बार बार जो है आप आरबीआई के पास जाकर उसकी लिमिट को इंक्रीज ना करना पड़े, तो थोड़ा बहुत इन्होंने इंक्रीज किया है। Okay, from 1 lakh to the current limit of 15,000। पहले 15,000 थी, अभी 1 लाख कर दिया है दोस्तों। And e mandate is a digital payment method to virtually enable and authorize the merchant to collect the recurring payments. जो debit card credit card link करके छोड़ देते हैं और मंथली मंथली जो है पेमेंट ऑटोमेटिकली डिटेक्ट होता चले जाता है, तो उन लोगों के लिए जो है आसानी के लिए इस तरह के स्टेप उठाए गए हैं। उसके बाद under the existing framework an additional factor of authentication is currently required for recurring transaction exceeding 15,000 rupees दोस्तों। ठीक है, और ये, ये चारे चीज़ें जो है फ्रॉड को रोकने के लिए रखा गया है। ठीक है, कि अगर कोई भी 15,000 से ज़्यादा कोई ट्रांजैक्शन कर रहा है तो उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाए और कस्टमर की जो परमिशन है, जो कार्ड ओनर की परमिशन है, वो ज़रूरी हो गई दोस्तों। ठीक है, उसके बाद कमर्शियल सेक्टर ग्रोथ की बात करें, RBI said that buoyancy in public sector, okay, above average capacity in manufacturing sector and domestic सब कुछ बूस्ट करने की बात की गई। और total flow of resource to the commercial sector stood at 17.6 trillion during the current financial year दोस्तों। ठीक, उसके बाद पब्लिक सेक्टर कैपेक्स की बात करें, despite weakness in external demand exports were positive in October. So external demand, even though there is a weakness, but exports we have seen, uh, positive, and private consumption should gain from the rural demand, manufacturing and buoyancy in services. The healthy balance sheet of corporate business, optimism, government infrastructure will boost public sector capex दोस्तों। उसके बाद फॉरेक्स रिजर्व की बात करें, foreign exchange reserve at sixty six not four billion dollar provide a strong buffer against global spillovers. Okay, और रुपी की बात करें, rupee has exhibited low volatility compared to its emerging market peers in 2023 दोस्तों। This reflect the economic improving the fundamentals. RBI offer cloud storage services as a part of digital public infrastructure. Okay. So RBI is also working on establishing a cloud facility for financial sector to enhance security, integrity, privacy on financial security data दोस्तों। Okay. जिस तरह के हर चीज़ में क्लाउड डेटा आजकल बहुत ही फेमस हो चुका है। गूगल अपना क्लाउड डेटा देता है, ओके, या अडोबी ले लीजिए आप, वो अपने क्लाउड स्टोरेज प्रोवाइड करते हैं ताकि आपका डेटा जो है सिक्योर हो सके। ठीक? इसी तरह आरबीआई भी जो है क्लाउड फैसिलिटी पे काम कर रहा है दोस्तों, only for the financial sector. Okay, and the regulator is taking same approach as the government has done with the digital public infrastructure दोस्तों। जैसे कि गवर्नमेंट ने भी एक क्लाउड स्टोरेज को निकाला, वन काइंड ऑफ जिसे हम कहते हैं, ओके, डिजिटल जो आधार कार्ड वगैरह सब कुछ आपके सेव होते हैं दोस्तों, आपको लॉकर की तरह। Okay, and this underlying technology is built by government and is later outsourced by the private sector. Okay, उसका एक biometric identity program, Aadhaar and UPI are the key examples of the DPI.
ठीक है, तो ये रहा न्यूज़ एनालिसिस जो कि आरबीआई के ज़रिए से, अ, कई तरह के स्टेप्स लिए गए हैं फॉर डिजिटल लेंडिंग एप्लीकेशंस को इलीगल तरीके से रोकने के लिए दोस्तों, जो उनको इलीगल काम जो कर रहे हैं उनको रोकने के लिए, राइट। एंड बहुत सारे स्टेप्स यहाँ पे लिए गए हैं regarding to the, uh, other sectors also. Financial capex क्या होता है, पब्लिक सेक्टर कैपेक्स क्या होता है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया, ठीक है। डोंट वरी, इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल में मिल जाएगी, वहाँ पे जाकर आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। चलिए दूसरी न्यूज़ है, centre ban onion export till March दोस्तों, नासिक फार्मर प्रोटेस्ट। ओके, सेंटर ने क्या किया, रिसेंटली एक बैन को इम्पोज किया on the export of onion till March thirty first two thousand twenty four, ताकि जो local prices of the product है वो उसको हम कंट्रोल कर सके दोस्तों, ठीक है। जब local price of product increase होते चले जाएँगे उस वक्त भी आप एक्सपोर्ट करते रहेंगे तो it is not useful, uh, for, uh, us, right. तो इसीलिए उसको कर्ब करने के लिए हमारे प्राइसेस पहले हम सुधार लेंगे तब जाके हम बाहर एक्सपोर्ट करेंगे, तो उसके लिए बैन लगा दिया गया दोस्तों एक्सपोर्ट पे। Okay, so onion is sown in all state, however Maharashtra is the leading producer with a share of around 43%, Madhya Pradesh 16%, Karnataka and Gujarat contributing 9% of the national production. Okay, उसके बाद it is harvested thrice a year with the cropping season reported during kharif, late kharif और rabi. और the harvest of rabi is most important as it contributes nearly 72 to 75% of the national production दोस्तों। Okay, the shelf life of rabi harvest is higher, is highest and store worthy of the kharif and late kharif for direct consumption. Okay, उसका the timing of the harvest of the onion across the country provides regular supply of the fresh. Okay, but sometime due to uh, obviously जो extreme weather conditions होते हैं उसकी वजह से ऑनियन ख़राब होने की वजह से कई तरह के सप्लाई चेन्स को डैमेज होना पड़ता है दोस्तों। ओके, जो सप्लाई कंस्ट्रेंट्स होते हैं उनमें कमी हमको देखने को मिलती है। जब इस तरह से होता है तो आपने अपने खुद के शहर में देखा होगा कि एक एक किलो की onion price in fact it wents about 300 to 400 rupees दोस्तों। बैंगलोर में मैं खुद एक्सपीरियंस किया हूँ कि एक केजी का जो ऑनियन प्राइस है वो कितना गया, साढ़े तीन सौ रुपये तक गया था। It's very difficult to survive because onion एक इम्पॉर्टेंट सोर्स है in the cooking, right. So news analysis की बात करें, with an aim to increase domestic availability and keep prices in check, the union government has further lower the limit of wheat. Okay, याद रख लीजिए। सो वीट के भी जो, अ, एक्सपोर्ट है उसको भी लोअर कर दिया दोस्तों। India has extended restriction on the outbound shipment of onions until the end of the fiscal year. Okay, and the exemption to the ban on onion imports include permission by government based on specific country request. Okay. उसका wheat prices have remained elevated despite the government last year banning exports following a shortfall in production दोस्तों। Okay, as of November 1, the wheat stock in the central pool stood at 218.76 lakh metric tons. Okay, And current permissible stock limits की बात करें, the permissible stock the traders wholesaler can hold with was 3000 metric ton. It has been reduced to 1000 metric ton now. ठीक है, और ये जो जितने भी एंटिटीज इन्होंने, अ, टारगेट सेट किए हैं, it expected to declare their staff stock position and update them regularly on Department of Food and Public Distribution portal. Okay, so if the stock held by them are higher than the limit, they will have 30 days from the day of issue of notification to bring same under the prescribed limits दोस्तों. ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ की बात करें तो US FDA approves pair of gene therapy for sickle cell disease दोस्तों. ठीक है, तो ये जो US Food and Drug Administration has granted approval to two gene therapies for sickle cell diseases, making a significant breakthrough in the treatment of the painful and inherited blood disorder दोस्तों. Okay, Lyfgenia from Bluebird Bio and Casgevy from Vertex Pharmaceuticals, ये एक्चुअली कंपनी का नाम है दोस्तों. इन्होंने मिलकर जो है इसको अप्रूव किया for the first treatment based on CRISPR gene editing technology. And both therapies are intended for individuals जो 12 साल के अबव एज के हो, उनके जो भी सिकल सेल डिसीजेस होती है उनको ट्रीटमेंट करने के लिए इस तरह का टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई। कौन सी? क्रिस्पर जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी। ये आपने टर्म कोविड के टाइम पे बहुत सुना होगा दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेक थ्रू थेरेपीज लिफ्जीनिया जो डेवलप किया गया था, एक कंपनी है जिसका नाम है Bluebird Bio. Okay, so one of the approved gene therapies for sickle cell disease. It represent a significant advancement in treating and debilitating the blood disorder दोस्तों। ओके, उसका कैसजेवी एक दूसरी दवा है जिसको डेवलप किया था by Vertex Pharmaceuticals and CRISPR. Okay, so they utilize the CRISPR gene editing technology, a ground breaking approach acknowledged with the Nobel Prize in 2020 दोस्तों। ओके, मतलब डीएनए को क्या करते हैं लोग, एडिट कर देते हैं दोस्तों। Okay, we have some scissors, they will cut the DNA and they will fit the other DNA between this two. Okay, ये, ये डीएनए मान के चलिए आप। ओके, इस तरह से डीएनए होता है। ओके, इसको क्या करते हैं, in between they will cut. Okay, यहाँ पे लेके जाके जो है दूसरा डीएनए को फिट कर देते हैं दोस्तों। ये मैं आपको, अ, मोटा-मोटी बात कर रहा हूँ, इसमें अभी और डिटेलिंग होता है। इसे हम क्रिस्पर जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी कहा जाता है। Okay, so they marks the milestone in the use of gene editing for medical purposes. Okay, sickle cell disease की बात करें, a painful inherited blood disorder affecting approximately 1 lakh people in USA. Okay, and ये ज़्यादातर आपको ब्लैक कम्युनिटी में देखने को मिलता है दोस्तों। And this can lead to debilitating symptoms and premature death दोस्तों। Okay, so what is the mechanism of sickle cell disease की बात करें, चलिए, which results in the production of the flat sickle-shaped hemoglobin, impairing of oxygen carrying capacity of red blood cells. Sickle cells can clump together, causing blockage in small blood vessels. दोस्तों थेरेपीज और अप्रूवल की बात करें, Lyfgenia and Casgevy approval. So both gene therapy granted FDA approval for individual age 12 years and old, and they represent significant progress in treating sickle cell disease. दोस्तों उसके बाद क्रिस्पर जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी की बात करें, Casgevy, a collaboration between Vertex Pharmaceutical and CRISPR Therapeutics, employs a Nobel Prize winning CRISPR gene editing technology. Okay. And treatment outlook, pitch as one-time treatments, both therapies presented as one-time treatment की तरह इसको इस्तेमाल किया जाता है. Okay, so limited data on the duration of their effectiveness with the bone marrow transplant currently being a long-term treatment for sickle cell disease. Significance की बात करें, breakthrough in sickle cell treatment, okay, approval of gene therapies, particularly CRISPR based Casgevy, they offer the hopes for improved management and potential transformative impact. Okay, they will also represent step towards addressing the racial disparities in the healthcare. Okay, so अभी भी ये टेक्नोलॉजी जो है वो अंडर डेवलपमेंट चल रही है दोस्तों। ओके, इवन दो सो वहाँ के जो यूएस फूड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने अप्रूव कर लिया है, still we need to have some more development ताकि आगे चलकर जितने भी कॉन्सिक्वेंसेस उसको हम उनको फेस कर सकें। ओके, सो तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ओके, फिर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। Take care, stay safe, stay healthy. Thank you so much.